नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। देखिए, जो हम शॉर्ट नोट्स की सीरीज चला रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास की, उसका ये लेक्चर नंबर सेवन्थ है, सेवन्थ होगा। और आज के इस वीडियो में हम मराठा साम्राज्य की हम बात करेंगे। अभी हम इससे पहले क्या पढ़ा, देखिए, बंगाल पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया, उसके बाद कर्नाटक वाला क्षेत्र में मैसूर पर अधिकार कर लिया, मैसूर साम्राज्य, हैदर अली, टीपू सुल्तान आपने पढ़ा। और आज के इस वीडियो में मराठा साम्राज्य आप पढ़ेंगे। मराठा साम्राज्य में दो जो पोर्शन है, एक छत्रपति और पेशवा, इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे और अंग्रेजों के साथ कैसा संघर्ष हुआ और लास्ट में अंग्रेजों ने मराठा साम्राज्य पर अपना अधिकार कर लिया था। तीन आंग्ल मराठा युद्ध हुए थे, उनकी भी हम चर्चा करेंगे। ठीक है, अब देखिए, एक छत्रपति थे और एक पेशवा थे। एक छत्रपति और पेशवा। छत्रपति क्या है? छत्रपति शिवाजी की जो फैमिली है, देखिए छत्रपति शिवाजी की जो फैमिली है, ये छत्रपति हैं और इन्हीं के दरबार में एक सबसे बड़ी पोस्ट हुआ करती थी प्रधानमंत्री की, जिसे पेशवा कहा जाता था। तो पेशवा कौन है? छत्रपति के दरबार में एक अधिकारी की पोस्ट है, मान लीजिए प्रधानमंत्री की पोस्ट है। लेकिन ऐसा जब समय गुजरता है, जो राजा है, छत्रपति हैं, वो कमजोर हो जाते हैं और जो प्रधानमंत्री हैं, जो दरबार में बैठे हुए हैं अधिकारी, वो मजबूत हो जाते हैं। 1750 के आसपास की मैं बात बता रहा हूँ, 1740-50 के आसपास की बात बता रहा हूँ कि ऐसा टाइम आ जाता है कि छत्रपति बहुत कमजोर हो गए और पेशवा मेन ताकतवर हो गए हैं। अब गद्दी पर पेशवा बैठने लग गए हैं। ठीक है, अब मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर पूरा समझा देता हूँ, फैमिली ट्री इनका समझा देता हूँ, तो आपकी सब कुछ आपके लिए क्लियर हो जाए, आपकी मुट्ठी में सारा कुछ आ जाएगा। देखिए, आप ये तो जानते हैं कि छत्रपति शिवाजी जो हैं ये मराठा साम्राज्य के संस्थापक हैं। ठीक है, छत्रपति शिवाजी की जो मृत्यु होती है, इनके बाद इनके पुत्र संभाजी गद्दी पर बैठते हैं। संभाजी जब सोलह सौ नवासी तक गद्दी पर रहते हैं, मुगलों के साथ इनका युद्ध होता है। मुगलों के साथ लड़ते हुए इनकी मृत्यु हो जाती है और इनके बेटे शाहू जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। इस समय मुगल शासक औरंगजेब है। जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाएगी 1707 में, तब जाकर शाहू जी को छोड़ा जाएगा। लेकिन उससे पहले चलिए, संभाजी की मृत्यु कब हुई है? सोलह सौ नवासी में। तो संभाजी की मृत्यु के बाद इनके भाई, मतलब छत्रपति शिवाजी के दूसरे पुत्र राजा राम, वो गद्दी पर बैठ जाते हैं। सोलह सौ नवासी, ये सिक्सटीन एटी नाइन से सत्रह सौ ईस्वी तक गद्दी पर रहते हैं भैया राजा राम जी। राजा राम जी की जब मृत्यु होती है, इनकी भी मृत्यु मुगलों के साथ लड़ते हुए हो जाती है। जब इनकी मृत्यु होती है तो देखिए अभी भी शाहू जी क्या हैं, मुगलों की ही कैद में हैं, सात साल बाद छूटेंगे। तो राजा राम की मृत्यु के बाद इनकी पत्नी का नाम था ताराबाई, उनके पुत्र का नाम था शिवाजी सेकंड। ये छोटी उम्र के होते हैं, इसलिए शिवाजी सेकंड चार वर्ष की आयु के होते हैं, इसी कारण से ताराबाई इन शिवाजी सेकंड के नाम से गद्दी पर बैठ जाती हैं, संरक्षिका बनकर। 1700 से 1707 तक बहुत आराम से छत्रपति की गद्दी संभालती हैं। लेकिन लेकिन प्रॉब्लम कब आती है? जब शाहू जी को जेल से छोड़ दिया जाता है। औरंगज़ेब का जब मृत्यु हो जाती है, शाहू जी को गद्दी से, शाहू जी को जेल से छोड़ दिया जाता है, तो 1707 में अपनी चाची के पास जाते हैं। अपनी चाची के पास, जिनका नाम था ताराबाई, उनसे कहते हैं कि मैं इसका हक हकदार हूँ, क्योंकि शंभाजी मेरे जो पिताजी ने, उन्होंने शासन दे दिया था और मेरा शासन मुझे वापस कर दीजिए। तो ताराबाई ने कहा नहीं, मैं वापस नहीं करूंगी। तो उसके बाद शाहू जी और शिवाजी सेकंड की मम्मी जो ताराबाई है, इनके बीच में युद्ध होता है। इनके बीच में युद्ध होता है, इसे युद्ध को खेड़ा का युद्ध कहा जाता है। महाराष्ट्र वाले इलाके में जो खेड़ा नामक जगह है वहां पर युद्ध होता है। गुजरात वाला खेड़ा नहीं, महाराष्ट्र वाले खेड़े में के युद्ध होता है। इस युद्ध में शाहू जी जीत जाते हैं, लेकिन किसकी हेल्प से जीतते हैं ये जानते हैं आप? बालाजी विश्वनाथ की हेल्प से जीतते हैं। और बालाजी विश्वनाथ को शाहू जी क्या करते हैं, 1713 ईस्वी में peshwa बना देते हैं। और यहीं से peshwa मजबूत होना शुरू हो जाते हैं, इनका फैमिली चलना शुरू हो जाता है, ये मजबूत होना शुरू हो जाते हैं और छत्रपति यहीं से कमजोर होना शुरू हो जाते हैं। शाहू जी देखिए टाइम पीरियड तो इनका 1708 से सत्रह तक चला, मतलब लगभग 41 वर्ष इन्होंने अच्छे से रूल किया। लेकिन इनके टाइम पीरियड पर ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि शाहू जी हमारे देश के जैसे राष्ट्रपति हैं उस सिचुएशन पर थे, और जो बालाजी विश्वनाथ और इनके जो परिवार वाले जो peshwa थे, आगे बाजीराव प्रथम भी आएंगे, ये सब प्रधानमंत्री जैसे हमारे हैं नरेंद्र मोदी, उनके पास जितनी पावर है उन, उतनी पावर पेशवाओं के पास आ गई। मतलब शाहू जी के टाइम पीरियड पर हुआ क्या कि जो peshwa हैं वो पावरफुल हो गए, उनके पास मेन शक्ति थी। अब शाहू जी के टाइम पीरियड पर तीन peshwa आ चुके हैं। देखिए शाहू जी को नियुक्त किसने किया? बालाजी विश्वनाथ, क्योंकि इनकी मृत्यु 1720 में ही हो जाती है, अभी भी शाहू जी जिंदा हैं। और इसके बाद बाजीराव प्रथम, बाजीराव मस्तानी वाले आते हैं 1720 से 1740 तक, अभी भी शाहू जी जिंदा हैं, लेकिन मेन पावर किसके पास है? बाजीराव प्रथम के पास ही है। अब बाजीराव प्रथम के जो दो पुत्र हैं, Raghunathrao, बालाजी बाजीराव, लेकिन अब गद्दी पर कौन बैठते हैं? बालाजी बाजीराव।
बालाजी बाजीराव 1740 से गद्दी पर बैठते हैं, 1761 तक रहते हैं। इन्हीं के टाइम पीरियड पर शाहू जी की मृत्यु हो जाती है। अब चलते हैं शाहू जी के पास। शाहू जी की मृत्यु जब हो जाती है, कोई भी इनका उत्तराधिकारी नहीं होता है। और वहीं दूसरी तरफ जो ताराबाई के पुत्र शिवाजी सेकंड थे, छोटी उम्र के थे ना, समय बीतता गया, उनकी शादी हुई, उनके बच्चे हो गए। राजा राम सेकंड आते हैं, बोलते हैं कि भैया मैं आप, मैं तो जो है शाहू जी की ही खानदान का हूँ, तो छत्रपति मुझे बनाया जाए। हालाँकि छत्रपति इनको बना दिया जाता है, लेकिन नाम मात्र का छत्रपति बनाया जाता है। राजा राम सेकंड को नाम मात्र का छत्रपति बनाया जाता है, क्योंकि अब तक पावर किसके पास है? बालाजी बाजीराव। तो बालाजी बाजीराव और राजा राम सेकंड के बीच में संधि होती है, जिसे संगोला की संधि कहते हैं। इस संधि के तहत राजा राम सेकंड को नाम मात्र का छत्रपति स्वीकार कर लिया जाता है और अब से ऑफिशियली मराठा साम्राज्य के शासक हो गए हैं कौन? बालाजी बाजीराव। ठीक है, अब बालाजी बाजीराव की मृत्यु हो जाती है 1761 में। अब छत्रपतियों को छोड़ दीजिए, अब बालाजी बाजीराव की फैमिली पर ध्यान दीजिए, पेशवाओं की फैमिली पर। बालाजी बाजीराव 1761 में मृत्यु हो जाती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट घटना होती है जिससे पेशवाओं का पतन होना शुरू हो जाता है। ये पानीपत की तीसरी लड़ाई होती है, उसमें इनके बेटे और इनके भाई की मृत्यु हो गई थी। बालाजी बाजीराव और Raghunathrao तो हैं ही, और भी इनके भाई थे, उनकी मृत्यु हो जाती है और विश्वास राव की मृत्यु हो जाती है। इसी पुत्र वियोग और भाई के वियोग में टेंशन में आकर इनकी मृत्यु हो जाती है 1761 में। अब इसके बाद इनका जो पुत्र था माधव राव से फर्स्ट, ये गद्दी पर बैठते हैं 1771 से 1772। इनकी मृत्यु टीबी से हो जाती है। उसके बाद Narayanrao सेकंड ये गद्दी पर बैठते हैं 1772 से 1773 तक। अब Narayanrao सेकंड जब गद्दी पर बैठते हैं ना, तो खलबली बच जाती है Raghunathrao. ये कहते हैं भैया मेरे सामने जो पैदा हुए हैं वो गद्दी पर बैठते जा रहे हैं, मुझे गद्दी नहीं मिली। उन्होंने सोच रखा था कि माधव राव प्रथम जो टीबी हो गई है, इनकी मृत्यु के बाद शायद मुझे गद्दी मिल जाए, लेकिन नहीं मिली। इनके भाई Narayanrao सेकंड को गद्दी मिल गई। इसी कारण से Raghunathrao ने षड्यंत्र रचा, षड्यंत्र रचा और Raghunathrao ने अपनी पत्नी के साथ मिलकर इस अपने भतीजे की ही हत्या कर दी, Narayanrao सेकंड की ही हत्या कर दी। उसके बाद गद्दी पर बैठ गए Raghunathrao, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। 1774 तक ही गद्दी पर रहे, क्योंकि Narayanrao सेकंड की जब मृत्यु हुई थी ना, उस समय इनकी पत्नी के पेट में एक बच्चा था, उस बच्चे का जन्म हुआ, माधव Narayanrao सेकंड रखा गया। Sawai Madhavrao भी उन्हें कहा जाता है। तब ये तो छोटी उम्र के थे, इसी कारण से एक बहुत ही महान सेनापति कह सकते हैं, Nana Phadnavis की सहायता से Raghunathrao से शासन छीन लिया गया। अब किसको दे दिया गया? माधव नारायण राव सेकंड को शासन दे दिया गया। इसी कारण से Raghunathrao गुस्से में आकर अंग्रेजों से हेल्प ले ले चले जाते हैं और उनसे संधि कर देते हैं, अंग्रेजों से सूरत की संधि कर देते हैं। अंग्रेज अब हस्तक्षेप करते हैं। अंग्रेज जब हस्तक्षेप करते हैं तो पहला आंग्ल-मराठा युद्ध हो जाता है अंग्रेजों और मराठाओं के बीच में। किसके टाइम पीरियड पर होता है? माधव नारायण राव सेकंड के टाइम पीरियड पर होता है। जब 1796 में माधव नारायण राव सेकंड की मृत्यु हो जाती है तब आखिरी peshwa Raghunathrao के पुत्र बाजीराव सेकंड ही बनते हैं। और बाजीराव सेकंड के बाद के टाइम पीरियड पर ही बाकी दूसरा और तीसरा आंग्ल-मराठा युद्ध लड़ा गया और उसके बाद पूरी तरीके से अधिकार कर लिया मराठाओं पर अंग्रेजों ने। ये पूरी कहानी थी। अब इसको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले छत्रपति शिवाजी, ये सब मिटा दे रहा हूँ तब समझ में आ जाएगा अच्छे से आपको। छत्रपति शिवाजी से हम शुरुआत करते हैं और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि बताया शॉर्ट नोट्स हैं तो सब इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मिल जाएँगे। देखिए छत्रपति शिवाजी, छत्रपति शिवाजी का जन्म 1630 में हुआ था पुणे में, महाराष्ट्र के पुणे में एक दुर्ग है, एक किला है, शिवनेर का किला, वहां पे इनका जन्म हुआ था। इनके दो गुरु थे, एक पॉलिटिकल गुरु थे और एक आध्यात्मिक गुरु थे। जो राज-, राजनीतिक गुरु थे दादाजी कोंडदेव और रामदास जो थे ये आध्यात्मिक गुरु थे। राजधानी इनकी रायगढ़ थी, ये रायगढ़ महाराष्ट्र वाली रायगढ़ है। और 1664 में सूरत ये औरंगजेब के अधीन था, औरंगजेब के अधीन था सूरत। इसमें भयंकर लूटपाट करते हैं शिवाजी, छत्रपति शिवाजी। इसी कारण से परेशान हो जाता है अच्छा, औरंगजेब और राजा जयसिंह को सूरत वाले इलाके में भेजता है। अब राजा जयसिंह के साथ जब शिवाजी का टक्कर होता है तो जा-, राजा जयसिंह जीत जाता है। तो राजा जयसिंह और छत्रपति शिवाजी के बीच में संधि होती है जिसे पुरंदर की संधि कहते हैं। इस पुरंदर की संधि के कारण कुल 35 किलो में से 23 किले मुगलों को देने पड़ते हैं। ये 35 किले किसके थे? छत्रपति शिवाजी ने जीते थे और इसमें से 23 किले राजा जयसिंह के साथ हुई संधि में देने पड़े, तो मुगलों को मिल गए। जे राजा जयसिंह ने बहुत विश्वास दिलाया कि आप आगरा में मिलने जाइए औरंगजेब के साथ, आपको निमंत्रण आया है। बहुत विश्वास दिलाया गया, आपके साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया जाएगा। लेकिन जो ही आगरा के किले में पहुंचते हैं, छत्रपति शिवाजी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। छत्रपति शिवाजी को गिरफ्तार करके जयपुर भवन में रखा जाता है। ये जयपुर भवन आगरा में है, ये राजस्थान का जयपुर नहीं है। ये जयपुर एक भवन का नाम है, जयपुर भवन का नाम है, ये आगरा में है।
वहाँ से छूट जाते हैं, वहाँ से भाग निकलते हैं छत्रपति शिवाजी और सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपना राज्याभिषेक करवाते हैं। कब? सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में अपना राज्याभिषेक करवाते हैं। रायगढ़ इनकी राजधानी थी। पता किससे करवाते हैं? बनारस के बहुत ही बड़े विद्वान थे, नाम जानते हैं? श्री गंगा भट्ट। इनसे अपना राज्याभिषेक करवाते हैं और 1680 में इनकी मृत्यु हो जाती है। दो टैक्स छत्रपति शिवाजी के द्वारा चलाए गए थे, चौथ कर और सरदेशमुखी कर। चौथ कर मतलब एक बटा चौथा हिस्सा, जितना भी उपज हुई है उसका उपज का जितनी भी फसल उगी है ना उसका एक बटा चौथाई हिस्सा टैक्स ले रहे हैं। सरदेशमुखी मतलब एक बटा दसवां हिस्सा। जैसे ये चौथ कर कब लेते थे? जब महारा अपने मराठा साम्राज्य महाराष्ट्र से बाहर वाले इलाकों में जब जीत हासिल कर लेते थे तब एक चौथाई लेते थे। और सरदेशमुखी ये हालांकि पुश्तैनी चलता आ रहा था कि अपने ही क्षेत्र में अपने ही लोगों से एक बटा दसवां हिस्सा लेते थे शासन चलाने के लिए, ये बहुत कम हुआ करता था। और शिवाजी के आठ मंत्री परिषद थे, आठ लोगों लोग शामिल थे इस मंत्रिमंडल में, जिन्हें अष्ट प्रधान कहा जाता था। इनमें जो सबसे बड़ी पोस्ट हुआ करती थी वो किसकी हुआ करती थी जानते हैं आप? वो पेशवाओं की हुआ करती थी, जो प्रधानमंत्री हुआ करते थे। यही पेशवा आगे चलकर शासक बन जाएंगे। अभी तो ये अधिकारी हैं। अब इनकी मृत्यु के बाद संभाजी गद्दी पर बैठते हैं। छत्रपति शिवाजी के दो पुत्र हैं ना, मैंने बताया, देखिए संभाजी और राजा राम। अभी गद्दी पर कौन बैठते हैं? संभाजी। 1680 से सोलह तक गद्दी पर बैठते हैं। उज्जैन के विद्वान थे एक कवि कलश जिनका नाम था, उनको इन्होंने अपना सलाहकार बनाया हुआ था। और सोलह सौ नवासी ईस्वी में मुगल सेना के साथ इनकी जब युद्ध हुआ, इनकी हत्या कर दी गई। कवि कलश को भी पकड़ के इनकी हत्या कर दी गई। इनकी पत्नी और इनकी जो माता जी थी, छत्रपति शिवाजी की जो विधवा थी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। इनके बेटे को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। शाहू जी को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। शाहू जी जो संभाजी के बाद गद्दी पर बैठने वाले थे, इनको गिरफ्तार कर लिया। 1707 में इनको छोड़ा गया जब औरंगजेब की मृत्यु होती है। लेकिन अभी गद्दी पर कौन बैठेगा? संभाजी के बाद। संभाजी के बाद संभाजी के जो भाई हैं राजा राम, वो गद्दी पर बैठेंगे। देख लीजिए, राजा राम वो गद्दी पर बैठेंगे। ठीक है, छत्रपति शिवाजी के ही बेटे हैं ये भी। ये संभाजी के भाई थे। राजधानी इन्होंने सतारा बनाई। मुगलों के साथ इनकी भी झड़प हुई और 1700 ईस्वी में इनकी भी हत्या कर दी गई। अब इसके बाद गद्दी पर कौन बैठेगा? इनका एक पुत्र था, चार वर्ष की आयु का, बहुत छोटी उम्र की आयु का था। इसी कारण से राजा राम की जो पत्नी है ताराबाई, जो शिवाजी सेकंड की माता जी हैं, वो अपने बेटे को लेकर संरक्षक के रूप में गद्दी पर बैठती हैं। 1700 ईस्वी में गद्दी पर बैठती हैं, 1707 ईस्वी में शांतिपूर्वक शासन चलाती हैं। लेकिन 1707 में क्या हुआ, शाहू जी गद्दी से, शाहू जी जो जेल से छूट जाते हैं। मुगल शासक औरंगजेब की मृत्यु के बाद शाहू जी गद्दी से छूट, सॉरी, कैद से छूट जाते हैं। अब जब शाहू जी कैद से छूट जाते हैं तो आते हैं ताराबाई के पास, अपना शासन संभालते हैं, मांगते हैं। देखिए अभी गद्दी पर कौन बैठे हैं, शिवाजी सेकंड, ताराबाई इनकी मम्मी हैं। शाहू जी गद्दी से छूटते हैं और अपना शासन मांगते हैं, नहीं देती हैं तो ताराबाई के साथ युद्ध लड़ते हैं, खेड़ा का युद्ध। कौन सा युद्ध? खेड़ा का युद्ध ये लड़ते हैं और ये जीत जाते हैं। महाराष्ट्र वाले इलाके का ये खेड़ा है। ताराबाई इसमें हार जाती हैं। इसमें शाहू जी की हेल्प पता किसने की थी? बालाजी विश्वनाथ की ही सहायता से ये गद्दी पर बैठ पाए थे शाहू जी। इसी कारण से खुश होकर 1713 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ को ये पेशवा बना देते हैं। अपने दरबार में जो सबसे बड़े अधिकारी प्रधानमंत्री का पद पेशवा बना देते हैं। अब ये समझ के चलिए, बालाजी विश्वनाथ ज्यों ही पेशवा बनते हैं उसके बाद लोगों में ये होता है कि भैया बालाजी विश्वनाथ की ही सहायता से शाहू जी गद्दी पर बैठते हैं, तो ज़्यादा तवज्जो बालाजी विश्वनाथ को मिलता है। अब शाहू जी की स्थिति हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं इस समय उन वैसी स्थिति हो गई है, और अब पेशवाओं की स्थिति प्रधानमंत्री जैसे नरेंद्र मोदी हैं वैसी स्थिति है। वास्तविक रूप से देखा जाए तो पावरफुल कौन है? प्रधानमंत्री ही है। भले ही संवैधानिक रूप से बड़ा पोस्ट राष्ट्रपति का है, लेकिन पावरफुल प्रधानमंत्री ही हैं हमारे देश में। सत्रह सौ उनचास ईस्वी में मृत्यु जब हो जाती है, इनका कोई उत्तराधिकारी नहीं होता है, तो राजा राम सेकेंड ये आते हैं। राजा राम सेकेंड पता कौन है? चलिए बताता हूँ मैं आपको। ये राजा राम सेकेंड है शिवाजी सेकेंड के पुत्र, शिवाजी सेकेंड के पुत्र राजा राम सेकेंड। अब शाहू जी की जब मृत्यु होती है तो राजा राम सेकेंड आते हैं, लेकिन इनको नाम मात्र का छत्रपति बनाया जाता है। अब पावरफुल और मेन सत्ता हाथों में किसके है? पेशवाओं के। अब शाहू जी का टाइम पीरियड थोड़ा ध्यान दीजिए, 1708 से सत्रह सौ उनचास तक चला। इनके टाइम पीरियड पर कौन-कौन पेशवा बदले वो हमें अब ध्यान देना है। बालाजी विश्वनाथ 1713 से 1720 तक रहते हैं। इनको किसने बनाया है? इनको किसने बनाया है? शाहू जी ने बनाया है। 1720 में इनकी मृत्यु हो जाती है। अब इनके बाद आते हैं बाजीराव प्रथम, बाजीराव मस्तानी वाले, 1720 से 1740 तक पेशवा रहते हैं। इनके टाइम पीरियड पर भी शाहू जी अभी जिंदा हैं, शाहू जी अभी जिंदा हैं।
देखिए, बाजीराव प्रथम के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आपको याद रखनी है। 1728 में पालखेड़ा का युद्ध होता है भैया। पालखेड़ा जगह नासिक में पड़ती है। इस युद्ध इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हैदराबाद के निजाम थे एक, निजामुल मुल्क उनका नाम था, उनको हरा देते हैं हमारे बाजीराव प्रथम। ये बाजीराव मस्तानी वाले हैदराबाद के निजाम को किस युद्ध में हराया था? पालखेड़ा के युद्ध में। अब दिल्ली पर आक्रमण करने वाले पहले Peshwa कौन है? बाजीराव प्रथम, बाजीराव मस्तानी वाले। सत्रह में दिल्ली पर आक्रमण कर दिया। उस समय मुगल शासक शाह आलम था, सॉरी मोहम्मद शाह था, मोहम्मद शाह, रंगीला भी इसको कहते हैं। मस्तानी जो थी जिसके प्यार में पड़े थे ये, जिस कारण से ये फेमस हुए हैं, बुंदेलखंड के राजा छत्रसाल की पुत्री थी ये। 1740 में मृत्यु हो जाती है किसकी? बाजीराव प्रथम। बाजीराव प्रथम के बाद बालाजी बाजीराव गद्दी पर बैठते हैं। 1740 से 1761 तक ये गद्दी पर रहते हैं। अब इनके टाइम पीरियड पर हुआ क्या? सबसे पहले इनके टाइम पीरियड पर हुआ शाहू जी की मृत्यु हो जाती है। बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जानते हैं। इन्हीं के टाइम पीरियड पर शाहू जी की मृत्यु हो गई है। देखिए, शाहू जी की मृत्यु हो गई है किसके टाइम पीरियड पर? बालाजी बाजीराव के टाइम पीरियड पर शाहू जी की मृत्यु हो गई है सत्रह सौ उनचास में। इसी कारण से बालाजी बाजीराव और राजा राम सेकंड के बीच में एक संधि होती है जिसे संगोला की संधि कहते हैं। इस संगोला की संधि के तहत नाम मात्र का छत्रपति स्वीकार कर लिया जाता है राजा राम सेकंड को, और मेन जो शासक हो गए हैं मराठाओं के बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि इनके टाइम पीरियड पर ऑफिशियली मराठाओं के शासक जो हैं वो अब कौन है? बालाजी बाजीराव। हालाँकि इनके पहले भी इनके जो पिता थे, इनके जो दादा थे, उनके पास मेन सत्ता थी, लेकिन ऑफिशियली अब सबसे बड़े जो हो गए हैं ऑफिशियली वो हो गए हैं मराठाओं के जब सबसे बड़े शासक Peshwa हो गए हैं। 1750 में संगोला की संधि होती है छत्रपति के साथ। पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में होती है। यही सबसे बड़ा एक सेटबैक बनता है, एक बड़ा कारण बनता है जिससे पेशवाओं का पतन होना शुरू हो जाता है। ये युद्ध हुआ था अफगान के शासक दुर्रानी वंश का एक शासक था अहमद शाह अब्दाली, नादिर शाह के वंश का अहमद शाह अब्दाली। इसमें अहमद शाह अब्दाली जीत जाता है और इस युद्ध में जो पानीपत की तीसरी लड़ाई थी, इस युद्ध में बालाजी बाजीराव के बेटे विश्वास राव और इनके भाई की मृत्यु हो जाती है, हत्या कर दी जाती है। इसी कारण से पुत्र और भाई के वियोग में टेंशन में आकर कुछ महीनों बाद बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो जाती है। इतना बड़ा सदमा लगता है इनको। 1761 में मृत्यु हो जाती है बालाजी बाजीराव। अब थोड़ा सा इधर आइए, बालाजी बाजीराव की मृत्यु के बाद विश्वास राव तो मृत्यु हो चुकी है, ये बड़े बेटे थे, तो अब गद्दी पर इनके जो मझले बेटे थे माधव राव प्रथम, वो गद्दी पर बैठते हैं 1761 से 1772 तक। तो अब गद्दी पर बैठने की जो इच्छा रख रहे थे ना, Raghunathrao रख रहे थे। बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु के बाद सोच रहे थे कि Raghunathrao मैं गद्दी पर बैठूंगा, लेकिन ये इनको नसीब नहीं हुआ। अब माधवराव प्रथम गद्दी पर बैठे हैं। माधवराव प्रथम के बारे में देखते हैं। अब ये ऐसे शासक थे भैया कि जिन्होंने मुगलों की खोई हुई शक्ति उनको वापस दिलाई। 1764 में बक्सर का युद्ध हो चुका है, पढ़ाया मैंने। शाह आलम सेकंड था, इलाहाबाद की संधि हो गई है और पेंशन अब मिलने लग गई है शाह आलम सेकंड को। नाम मात्र का शासक रह गया, नाम मात्र का मुगल रह गया है। इसको दिल्ली की गद्दी पर दोबारा बैठा के इसकी जो पावर है दोबारा इसको दी किसने? माधवराव प्रथम ने। हालांकि पहले शाह आलम सेकंड मुगलों से, ईस्ट इंडिया कंपनी से पेंशन लेता था, अब मराठाओं से पेंशन लेने लग गया। माधवराव प्रथम की 1772 में टीबी रोग, क्षय रोग, ट्यूबरक्लोसिस हो जाने के कारण मृत्यु हो जाती है। इसके बाद पता कौन गद्दी पर बैठते हैं? अब सोचते हैं Raghunathrao अब तो पक्का मुझे गद्दी मिल ही जाएगी, लेकिन गद्दी इनके छोटे भाई Narayanrao सेकंड को मिलती है। 1772 से 1773 तक गद्दी पर रहते हैं। 1773 में Narayanrao सेकंड की हत्या कर दी जाती है Raghunathrao के द्वारा। Raghunathrao के द्वारा Narayanrao सेकंड की हत्या कर दी जाती है भैया। Raghunathrao ने क्या किया? अपने भतीजे की हत्या कर दी, उसके बाद गद्दी पर बैठ गया। कौन? Raghunathrao. Raghunathrao ने Narayanrao सेकंड की हत्या कर दी और गद्दी पर बैठ गया। लेकिन ये गद्दी इसको रास नहीं आई, क्योंकि मैं आपको बता दूं जो Narayanrao सेकंड थे, इसने सोचा, मतलब Raghunathrao ने सोचा कि Narayanrao सेकंड के कोई पुत्र है ही नहीं, इसलिए हत्या कर दी। लेकिन इनकी शादी हुई थी और इनकी जो पत्नी थी उनके पेट में बच्चा था जब Narayanrao सेकंड की हत्या की जाती है। उसके बाद बच्चे का जन्म होता है, उसका नाम रखा जाता है माधव Narayanrao सेकंड। अब तक गद्दी कौन संभाल रहे हैं, कौन ले लिए हैं? Raghunathrao. जल्दी ही इनसे गद्दी छीन ली जाती है। किसने छीनी पता है? Nana Phadnavis. Nana Phadnavis ने। ये बहुत ही सेनापति इनको कह सकते हैं। तो इन्होंने गद्दी छीन ली और किसको दे दी? माधव राव Narayanrao सेकंड को, जो Narayanrao सेकंड के बेटे हैं। 2 साल की उम्र, उम्र है, लगभग 2 साल भी पूरे नहीं हुए हैं, 1 और 2 साल के बीच में इनकी उम्र है।
अब दो साल की उम्र है, अब गद्दी कैसे संभालेंगे? इसलिए बारह लोगों की एक टीम बनाई जाती है, जिसे बारह भाई सभा कहा जाता है। इन टीम में, इस बारह लोगों में दो सबसे इंपॉर्टेंट थे, Nana Phadnavis जिन्होंने Raghunathrao से गद्दी छीनी थी, और महादजी सिंधिया। अब चूंकि Nana Phadnavis ने Raghunathrao से गद्दी छीनी थी, Raghunathrao को कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा था, वो अंग्रेजों की शरण में चला गया, अंग्रेजों से हेल्प मांगी, अंग्रेजों से सूरत की संधि कर डाली, बोल दिया कि भैया आप मुझे सैनिक दीजिए, पच्चीस हजार सैनिक दीजिए और मैं अटैक करूंगा Madhavrao Narayanrao सेकंड के ऊपर, जिसे Sawai Madhavrao भी कहते हैं, और उसके बदले में मैं आपको बसीन और Salsette ये जो क्षेत्र है ना वो सब दे दूंगा। अंग्रेजों ने कर ली संधि, सूरत की संधि कर ली। उसके बाद अंग्रेजों ने आक्रमण कर दिया किसके ऊपर? मराठाओं के ऊपर, Madhavrao Narayanrao सेकंड के ऊपर। 1785 से 1782 तक ये युद्ध लड़ा। ओवरऑल देखा जाए इसमें अंग्रेजों को ही को ही मुंह की खानी पड़ी। अंग्रेजों ने बाद में Madhavrao Narayanrao सेकंड के साथ समझौता किया और सालाबाई की संधि हुई। उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग। जब ये युद्ध लड़ा गया, ये युद्ध शुरू हुआ, बंगाल का गवर्नर जनरल 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया था, जानते ही हैं आप, और बंगाल के गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग को बना दिया गया। सालाबाई की संधि के साथ ये युद्ध समाप्त होता है। अब Madhavrao Narayanrao सेकंड की जब 1796 में मृत्यु हो जाती है, उसके बाद गद्दी पर बाजीराव सेकंड बन जाते हैं भैया, बाजीराव सेकंड ये आखिरी peshwa हैं। और बाजीराव सेकंड पता कौन है? ये Raghunathrao के ही पुत्र हैं। दोबारा से इनके वंश को गद्दी मिल ही जाती है। और इन्हीं बाप बेटों ने मिलकर अंग्रेजों को आमंत्रित किया युद्ध लड़ने के लिए। अंग्रेजों ने फाइनली यहाँ पर अपना पूरा अधिकार कर लिया। अब बाजीराव सेकंड जो आखिरी शासक हैं, आखिरी peshwa हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पर बहुत ही कमजोर हो चुके हैं peshwa, और लॉर्ड वेलेजली उस समय भारत का गवर्नर जनरल है। भारत का नहीं कह सकते हैं, भारत का नहीं, बंगाल का गवर्नर जनरल। भारत का गवर्नर जनरल जो पोस्ट आई थी ये 1833 में आई थी। लॉर्ड वेलेजली बंगाल का गवर्नर जनरल है। इसने सहायक संधि चालू की थी कि जो देसी रियासतें थी उनको सहायक संधि अपनवा देता था। मतलब उस राजा को जिसने सहायक संधि अपना ली है, उस राजा को अपनी आ, अपने दरबार में कह सकते हैं या अपने क्षेत्र में अंग्रेजी सेना रखनी होती थी। उसका खर्च भी बेचारा वो जबरदस्ती कौन देगा, राजा ही देगा। ये एक तरीके से अंग्रेजों के द्वारा थोपी गई एक संधि थी। और एक अंग्रेज अधिकारी को दरबार में भी रखना पड़ता था ताकि क्या बातें हो रही हैं राजाओं की वो अंग्रेजों को पता लगता रहे।
और बहुत सारे इसमें रोक टोक थी। आगे आप पढ़ेंगे लॉर्ड वेलेजली के बारे में, बताऊँगा तब मैं इसके बारे में बताऊँगा और अच्छे से। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध हो जाता है, पता क्यों होता है? जब ये सहायक संधि अपना लेते हैं बाजीराव सेकंड ने लॉर्ड वेलेजली के द्वारा जो चलाई गई थी, उसके बाद मराठाओं की पाँच लगभग और ब्रांच थी, सिंधिया, होलकर, पेशवा, छत्रपति, ये सब हैं ही, ठीक है, गायकवाड़, ये सब गुस्से आ जाते हैं भैया बाजीराव सेकंड के ऊपर। बोलते हैं भैया तुम पेशवा होकर, मराठा होकर अंग्रेजों की सहायक संधि अपना लिए हो, ये कैसे हो सकता है? तो बाजीराव सेकंड से थोड़ी समय के लिए गद्दी छीन ली जाती है और बाजीराव सेकंड अपने पिता की तरह अंग्रेजों की शरण में चले जाते हैं सहायता मांगने के लिए। और अंग्रेजों को मौका मिल गया, दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध लड़ लेते हैं और दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध राजापुर घाट की संधि के बाद समाप्त होता है और दोबारा से खोई हुई शक्ति बाजीराव सेकंड को मिल जाती है। लेकिन एक समय ऐसा आता है 1817 का, जब जो बंगाल का गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग था, वारेन हेस्टिंग नहीं, लॉर्ड हेस्टिंग था। इस टाइम पीरियड पर बाजीराव सेकंड मतलब मराठा बहुत ही कमजोर हो गए हैं, उनको एक बहाना चाहिए था, बहाना मारकर तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध लड़ लेते हैं। 1818 तक बाजीराव सेकंड को पेशवा का जो पद है वो समाप्त कर देते हैं और बाजीराव सेकंड को ये भेज देते हैं भैया बिठूर में भेज देते हैं। कानपुर के पास एक जगह है बिठूर, और आप बोल देते हैं भैया आप वहाँ रहिए, आपको पेंशन मिलती रहेगी, और वहीं पर पेंशन अपना लेते रहे, अपना जीवन वहीं व्यतीत कर दिया, इनकी मृत्यु हो गई। इनका कोई पुत्र नहीं था, लेकिन इन्होंने एक पुत्र को गोद ले लिया था, जिसको धोंदू पंत के नाम से जाना गया इतिहास में, या नाना साहब, उनको भी नाना साहब कहा गया, धोंदू पंत या नाना साहेब कहा गया उनको। अब जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है ना, उसमें धोंदू पंत ने भी हिस्सा लिया था। पता क्यों? जब बाजीराव सेकंड की मृत्यु हो जाती है ना, तो अंग्रेज पेंशन रोक देते हैं। धोंदू पंत जो बाजीराव सेकंड के दत्तक पुत्र थे, गोद लिए हुए पुत्र थे, जब वो डिमांड करते हैं कि मुझे भी पेंशन दी जाए, तो अंग्रेज मना कर देते हैं कि नहीं, ये पेंशन आपके पिताजी के लिए थी, आपके लिए नहीं है, और आप तो वैसे भी गोद लिए हुए पुत्र हैं, इस कारण से आपको नहीं मिलेगी। और होता क्या है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में धोंदू पंत भी हिस्सा लेते हैं भैया। तो ये थी पूरी कहानी मराठा साम्राज्य के बारे में और आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में। मराठाओं पर भी अधिकार कर लिया। सातवां लेक्चर था ये। इसके बाद आप पढ़ेंगे, इसके बाद वाली कहानी जो है ना, वो सिख साम्राज्य कैसे अंग्रेज अधिकार करते हैं वो पढ़ेंगे। इतनी बातें आपको जानना जरूरी है। तो चलिए हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, लेकिन उससे पहले बता दूँ, इसके जो क्लास नोट्स हैं श्री एजुकेशन एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं। श्री एजुकेशन ऐप S H R I space डालकर education E D U C A T I U N या seven triple eight double seven four two four five पर आप कांटेक्ट करके व्हाट्सअप करके नोट्स पा सकते हैं। जीएस का फाउंडेशन कोर्स चल रहा है, आप ले सकते हैं। हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।